Hello friends, study notes education में आपका स्वागत है। आज के हम इस वीडियो में स्वास्थ्य विभाग भर्ती 2021 में सरगुजा जिले में 70 से भी अधिक बम्पर पदों की भर्ती का विज्ञापन जारी हो गया है। इस वीडियो में इसमें कौन-कौन से पद निकाले गए हैं और इसकी शैक्षणिक योग्यता क्या है, इसके लिए आवेदन पत्र कैसे भरने हैं और इसके लिए आवेदन पत्र के कितने फीस लगेंगे, इसकी संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में प्राप्त करेंगे। आपको इसका पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
इसी प्रकार से वैकेंसी की जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन चालू कर लीजिए ताकि आपको सभी प्रकार की नोटिफिकेशन समय पर प्राप्त हो सके।
कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी अंबिकापुर जिला सरगुजा के द्वारा संविदा भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया है। इसमें योग्य पात्र उम्मीदवारों को निर्धारित प्रारूप में आवेदन पत्र के साथ स्पष्ट एवं त्रुटि रहित आवेदन पत्र केवल पंजीकृत डाक, स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से कार्यालयीन समय प्रातः साढ़े दस बजे से पाँच बजे तक आवेदन भेज सकते हैं। इसमें निर्धारित तिथि एवं समय तक आवेदन प्राप्त न होने पर या डाक द्वारा विलंब किए जाने पर विभाग की जिम्मेदारी नहीं होगी। इसमें आप आवेदन स्पीड पोस्ट के माध्यम से कर सकते हैं। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट डेट दिए हुए हैं, यह देख लेते हैं। इसमें आवेदन प्रस्तुत करने हेतु निर्धारित तिथि दी हुई है तेईस बारह दो हज़ार इक्कीस से आप बारह जनवरी 2022 शाम पाँच बजे तक स्पीड पोस्ट के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। इसमें प्राप्त आवेदनों की सूची के प्रकाशन के बाद इसमें पात्र अपात्र सूची का प्रकाशन चौदह एक दो हज़ार बाईस को किया जाएगा। इसके बाद दावा आपत्ति हेतु निर्धारित तिथि दावा आपत्ति निराकरण पंद्रह एक दो हज़ार बाईस से अट्ठारह एक दो हज़ार बाईस तक की जाएगी। इसके बाद आपकी मेरिट सूची का प्रकाशन बीस एक दो हज़ार बाईस को किया जाएगा। आप इस वेबसाइट से जाकर इसमें दस्तावेज सत्यापन या अन्य समस्त जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अब हम इसमें पदों का विवरण देख लेते हैं। इसमें सीनियर नर्सिंग ऑफिसर के लिए एक पद निकाले गए हैं। इसके लिए क्वालिफिकेशन यह सब दी हुई है, एमएससी और बीएससी दिया हुआ है। इसके बाद नर्सिंग काउंसलिंग में रजिस्टर होना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट दिया है डेंटल सर्जन के लिए दो पद निकाले गए हैं। इसी प्रकार से आयुष मेल और फीमेल के लिए पाँच और छः पद निकाले गए हैं। इसके बाद सोशल वर्कर के लिए भी एक पद निकाले गए हैं। इसके बाद फिजियोथेरेपिस्ट के लिए तीन पद निकाले गए हैं। इसके बाद सीनियर ट्रीटमेंट सुपरवाइजर के लिए एक पद निकाले गए हैं। इसके बाद फार्मासिस्ट के लिए आठ पद निकाले गए हैं और नर्सिंग ऑफिसर के लिए टोटल अट्ठारह पद निकाले गए हैं। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता यह सब दी हुई है, आप इसमें देख सकते हैं। इसी प्रकार से स्टाफ नर्स के लिए भी दो पद निकाले गए हैं। इन सभी की क्वालिफिकेशन बीएससी नर्सिंग और जीएनएम कोर्स पास होने चाहिए और छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसलिंग में पंजीयन होनी चाहिए।
इसी प्रकार से नेक्स्ट दिया हुआ है टेक्निकल असिस्टेंट ऑडियोमेट्रिक के लिए एक पद निकाले गए हैं। लेबोरेटरी टेक्नीशियन के तीन पद निकाले गए हैं। इसी प्रकार से ओटी टेक्नीशियन के एक पद निकाले गए हैं। डेंटल असिस्टेंट के लिए भी एक पद निकाले गए हैं। सेक्रेटिकल असिस्टेंट के लिए भी एक पद निकाले गए हैं। सेकेंड एएनएम के लिए टोटल बारह पद निकाले गए हैं। इसी प्रकार से जूनियर सेक्रेटरिकल असिस्टेंट के लिए एक पद निकाले गए हैं। काउंसलर के लिए पाँच पद निकाले गए हैं और इसके बाद junior secretarial assistant PSC level के लिए इसमें चार पद निकाले गए हैं। इन सभी के लिए ग्रेजुएशन एक ईयर डिप्लोमा कंप्यूटर एप्लीकेशन मांगा हुआ है। इसमें आप क्वालिफिकेशन देख लें और इसमें क्वालिफिकेशन रखते हैं तो स्पीड पोस्ट के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं।
अब हम इनसे संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट दिशा निर्देश देख लेते हैं। इसमें आपको पंजीकृत डाक स्पीड पोस्ट के माध्यम से साढ़े दस से पाँच बजे तक आवेदन करने होंगे। इसमें आवेदक आवेदन पत्र प्रस्तुत करते समय लिफाफे के ऊपर पद नाम, कार्यक्रम का नाम, इसके बाद इसमें वर्ग, अनारक्षित, अन्य पिछड़ा वर्ग या आप जो भी वर्ग के हैं इसमें लिखना अनिवार्य होगा। इसके बाद इसे इच्छुक आवेदक निर्धारित प्रारूप में आवेदन संपूर्ण आवश्यक दस्तावेज को स्व प्रमाणित करके कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी अंबिकापुर जिला सरगुजा छत्तीसगढ़ के पते पर आपको भेजने होंगे। इसमें विज्ञापन जारी करने के उपरांत निर्धारित तिथि एवं समय तक आवेदन प्राप्त न होने पर या डाक द्वारा विलंब किए जाने पर इसमें विभाग की जिम्मेदारी नहीं होगी। इसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट निर्देश दिए हुए हैं, यह देख लेते हैं। इसमें चयन प्रक्रिया दी हुई है। शैक्षणिक योग्यता का कुल परसेंट इसमें पचहत्तर अंक लिए जाएंगे। इस प्रकार से क्राइटेरिया आपकी ली जाएगी। इसमें आयु सीमा एक जनवरी 2022 से जिनकी भी 18 वर्ष हो गई है और अधिकतम चौंसठ वर्ष रखी गई है। इसमें प्रबंधक के लिए चौंसठ वर्ष और 70 वर्ष चिकित्सकीय पद के लिए रखी गई है। इसकी आयु की गणना एक जनवरी 2022 के अनुसार की जाएगी। इसमें अंतिम चयन सूची 100 अंक के आधार पर बनाई जाएगी, जिसमें शैक्षणिक योग्यता का प्राप्तांक 75% अंक होगा और अनुभव का 10 से 15 अंक होगा। इसके बाद इसमें बोनस अंक 10 अंक दिए जाएंगे। इसमें कोरोना वैश्विक महामारी के दौरान छत्तीसगढ़ राज्य में शासकीय स्वास्थ्य संस्थाओं में नियुक्त एवं 6 माह तक लगातार सेवा देने वाले अस्थायी स्वास्थ्य कर्मी को 10 अंक बोनस के रूप में लाभ दिए जाएंगे। इस प्रकार से इसकी चयन सूची आपके मार्क के अनुसार बनाई जाएगी और आपका चयन किया जाएगा। इसमें अनुभव के संबंधित कुछ भी स्पष्टीकरण दिया हुआ है, आप इसमें देख सकते हैं। सभी पोस्ट के लिए अनुभव प्रमाण पत्र अगर आपका है तो आप इसके सेल्फ अटेस्टेड करके इसे लगा सकते हैं। इसमें अनुभव प्रमाण पत्र आवेदित पद से संबंधित होना चाहिए, केवल शासकीय, अशासकीय एवं शासकीय वित्तीय सहायता प्राप्त संस्था का ही मान्य होगा। सभी पोस्ट के लिए आपको आवेदन शुल्क भी देने होंगे, जिसका विवरण इस प्रकार से दिया हुआ है। इसमें अगर पच्चीस हज़ार या पच्चीस हज़ार से कम होता है तो आपको सौ रुपये, दो सौ रुपये और तीन सौ रुपये वर्ग के अनुसार देने होंगे। अगर पच्चीस हज़ार से अधिक वेतन होती है तो इसमें आपको दो सौ, तीन सौ और चार सौ रुपये वर्ग के अनुसार देने होंगे। प्रत्येक पद के लिए आवेदन पत्र के साथ निर्धारित आवेदन शुल्क रजिस्ट्रीकृत बैंक द्वारा
इस एड्रेस से आपको बनाने होंगे। इस नाम से आपको डीडी बनाकर इस आवेदन पत्र के साथ संलग्न करना अनिवार्य होगा। इसके बाद इसमें नेक्स्ट इंपॉर्टेंट निर्देश दिया हुआ है, एक से अधिक पदों में भर्ती हेतु इच्छुक आवेदक द्वारा पृथक पृथक पदों पर पृथक पृथक आवेदन प्रस्तुत करने होंगे। पदवार पृथक पृथक डीडी बनाकर आवेदन पत्र साथ संलग्न करने होंगे। इसमें आपको अलग अलग पोस्ट के लिए आप भरना चाहते हैं तो आपको अलग अलग आवेदन करने होंगे, प्लस आपको डीडी भी अलग अलग बनवाने होंगे। इसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट निर्देश दिया हुआ है, बिना आवेदन शुल्क डिमांड ड्राफ्ट के आवेदन करने पर आवेदन पत्र अमान्य कर दिए जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट दिया है, 16,500 से कम एकीकृत वेतनमान में कम वाले पदों पर जिले के निवासी उपलब्ध न होने की स्थिति में अन्य जिले के अभ्यर्थी को इसमें चयन किया जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट दिया है, चयन उपरांत सभी चयनित उम्मीदवार को पचास रुपये का स्टाम्प पेपर में निर्धारित प्रारूप में शपथ पत्र प्रस्तुत करने होंगे। यह सब इंपॉर्टेंट निर्देश दिए हुए हैं, आप इसमें देख सकते हैं। इन सभी पदों के लिए आवेदन पत्र का प्रारूप आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें आपको आवेदित पद का नाम सबसे पहले लिख देना है, कार्यक्रम का नाम लिखना है, उसके बाद आवेदित वर्ग का नाम लिख देना है। यहाँ पास आपकी बेसिक जानकारी फिल कर देनी है। इसके बाद आपको रोजगार कार्य का जीवित पंजीयन क्रमांक, दिनांक, स्थान सहित लिख देना है। इसके बाद आपको शैक्षणिक योग्यता फिल कर देनी है। इसके बाद शासकीय सेवा में कार्य अनुभव है तो आपको इसको फिल कर देना है, उसकी प्रमाण पत्र आपको इसके साथ लगानी होगी। इसके बाद बैंक ड्राफ्ट का विवरण यहाँ पर आपको डाल देना है। इसकी जानकारी आपको पहले दे दी गई है, आपको बैंक ड्राफ्ट के माध्यम से शुल्क देने होंगे। इसके बाद यह सभी प्रमाण पत्र सेल्फ अटेस्टेड करके इस आवेदन पत्र के साथ आपको लगाने होंगे। इसके बाद यहाँ पर अपना नाम, पता, जिला, मोबाइल नंबर यहाँ पर हस्ताक्षर कर देना है। इसके बाद आपको लिफाफे के ऊपर का भी आवेदन पत्र किस प्रकार भरने हैं यह भी दिया हुआ है। इसमें आप लिफाफे का प्रारूप दिया हुआ है, इसे आप देख लें। इसी प्रकार से आपको भरना है और इसके लिए आप स्पीड पोस्ट के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।